दोस्तों, आज हम लोग ऑब्जेक्टिव देखेंगे राष्ट्रपति से संबंधित, जो एग्जामिनेशन में हमेशा पूछे जाते हैं और एग्जामिनेशन फ्रेंडली है। हाल ही में जो भी एग्जामिनेशन आने वाला है आपका, उसमें आपको हेल्प करेगा ये वीडियो। ओके, तो ज़्यादा नहीं, 10 से 15 मिनट लगेगा या 5 से 6 मिनट ही लगेगा इस वीडियो में। जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो हम लोग देखते हैं। पहले वन लाइनर देखेंगे, उसके बाद ऑप्शनल ऑप्शन के हिसाब से देखेंगे। ओके, तो यहाँ पर हम देखे हैं, आप यहाँ देख लीजिए, भारत के राष्ट्रपति से संबंधित प्रतियोगिता परीक्षा में पूछे जाने वाले कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब जो है। तो यहाँ सबसे पहला जो क्वेश्चन रखे हैं वो है, भारत का पहला, भारत का राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? कितने सदस्य? बारह। नेक्स्ट, भारत के राष्ट्रपति का वेतन कितना होता है? लगभग डेढ़ लाख रुपए प्रति माह। ओके, डेढ़ लाख रुपए प्रति माह, शायद डेढ़ लाख नहीं है, अब पाँच लाख रुपया है शायद, ये देख लीजिएगा, ये क्वेश्चन थोड़ा सा मेरे को डाउट लग रहा है। नेक्स्ट, किस राज्य में राष्ट्रपति शासन किस, किसने कितने समय के लिए रह सकता है? तीन वर्ष के लिए, तीन वर्ष के लिए। राज्य में राष्ट्रपति शासन की घोषणा कौन करता है? राष्ट्रपति राज्य में, ठीक है। नेक्स्ट, राष्ट्रपति चुनाव के लिए प्रस्तावक एवं अनुमोदक की संख्या कितनी हो जाए? Fifty fifty. नेक्स्ट, भारत में किसके चुनाव में अनुपातिक प्रतिनिधित्व चुनाव प्रणाली अपनाई जाती है? राष्ट्रपति के चुनाव में अनुपातिक, ठीक है। नेक्स्ट, किसने 1922 वर्ष में यह मांग की कि भारत के संविधान की संरचना हेतु गोलमेज सम्मेलन बुलाने जाने चाहिए? मोतीलाल नेहरू ने। नेक्स्ट, भारत के राष्ट्रपति की मर्जी तक किसी राज्य में अपने पद पर कौन रह सकता है? राज्यपाल, अपनी मर्जी से राज्यपाल। नेक्स्ट, राष्ट्रपति किस सूची के विषय पर अध्यादेश जारी कर सकता है? संघ एवं समवर्ती सूची, संघ एवं समवर्ती सूची पे। नेक्स्ट, पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया था? 20 जुलाई उन्नीस सौ इक्यावन में। किस, कहाँ लागू किया गया था यह कमेंट में बताइए आप दोस्तों। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के अनुसार भारत का राष्ट्रपति राज्य का क्या होता है? राज्य का संवैधानिक अध्यक्ष होता है। नेक्स्ट, भारत के राष्ट्रपति का चुनाव कैसे होता है? अप्रत्यक्ष रूप से। नेक्स्ट, राष्ट्रपति किस सूची के विषय पर अध्यादेश जारी कर सकता है? संघ एवं समवर्ती, ये तो रिपीट हो गया दोस्तों। नेक्स्ट, जब किसी विधेयक को संसद में प्रस्तुत किया जाता है तो किसकी अनुमति, अनुमति के बाद वह अधिनियम बनते हैं? राष्ट्रपति की अनुमति पर। जब तक उनका साइन नहीं होगा एज ए सिग्नेचर, तब तक वो लागू नहीं होगा। भारत के राष्ट्रपति का चुनाव कौन संचालित करता है? निर्वाचन आयोग, निर्वाचन आयोग। नेक्स्ट, राष्ट्रपति के चुनाव संबंधित मामले कहाँ भेजे जाते हैं? उच्चतम न्यायालय में। कहाँ? एससी कोर्ट में। शपथ भी कौन दिलाता है इसको? एससी ही दिलाता है, जो उनका जज होता है। ओके, नेक्स्ट, भारत के राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है? पाँच वर्ष के लिए। अभी आपका फिक्स कर दिया गया है पच्चीस अप्रैल, लगभग 1977 से आप देखिएगा हर जितने भी हैं ना सब 25 अप्रैल को शपथ, 25 अप्रैल को फिर से चुनाव। ओके, 25 अप्रैल फिक्स टाइप का एक वो है। नेक्स्ट, राष्ट्रपति पर महाभियोग किस आधार पर लगाया जाता है? संविधान का अतिक्रमण करने, मतलब संविधान का उल्लंघन करने पे लगाया जाता है महाभियोग। भारतीय भाषाओं को कितने प्रमुख वर्गों में बांटा गया है? चार प्रमुख वर्गों में बांटा गया है। ओके, नेक्स्ट, भारत के राष्ट्रपति को पद एवं गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? भारत का मुख्य न्यायाधीश, सुप्रीम कोर्ट का जज। ओके, राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? उपराष्ट्रपति को। उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन बनी है? सुचेता कृपलानी। नेक्स्ट, भारत में कौन से राष्ट्रपति निर्विरोध चुने गए थे? नीलम संजीव रेड्डी निर्विरोध चुने गए थे। ओके, नेक्स्ट, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति किस राज्य के थे? Bihar के। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, आपको पता ही है। भारत के किस राष्ट्रपति की मृत्यु कार्यकाल खत्म होने से पहले हुई? डॉक्टर जाकिर हुसैन का। नेक्स्ट, भारत का राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं करता है? उपराष्ट्रपति की नियुक्ति नहीं करता है। इसका भी चुनाव होता है जैसे राष्ट्रपति का होता है। ओके, वित्त बिल के लिए किसकी स्वीकृति आवश्यक है? राष्ट्रपति का। भारतीय संविधान के अनुसार भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? राष्ट्रपति। भारत के राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? पैंतीस वर्ष। एक दिन भी कम होगा नहीं हो सकता, पैंतीस वर्ष या उससे पार। और ये अधिकतम कितना है? नहीं है, कितने बार बन सकता है। राष्ट्रपति का चुनाव किस पद्धति पर द्वारा होता है? समानुपातिक प्रतिनिधित्व एवं एकल संक्रमणीय प्रणाली के द्वारा। ओके, नेक्स्ट, भारत की तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? राष्ट्रपति, आपको पता ही है। नेक्स्ट, युद्ध अथवा बाहरी आक्रमण की स्थिति में आक्रमणकारी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कौन कर सकता है? राष्ट्रपति। संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट, जो राष्ट्रपति पद पे भी थे। भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव कैसे हुआ? संविधान सभा द्वारा। भारत के राष्ट्रपति ने किस मामले में वीटो शक्ति का प्रयोग किया था? भारतीय डाकघर अधिनियम में किया था। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, भारतीय डाकघर अधिनियम के में किया था। भारत के राष्ट्रपति व उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में कार्यभार कौन ग्रहण करते हैं? सर्वोच्च न्यायालय। सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको डबल टिक कर लीजिए आप। नेक्स्ट, भारत का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रपति। नेक्स्ट, अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति का कौन सा अधिकार है? विधायी अधिकार, विधायी अधिकार। नेक्स्ट, भारत का राष्ट्रपति किसके द्वारा चुना जाता है? सांसदों व विधानसभा सदस्यों द्वारा। नेक्स्ट, श्रीमती प्रतिभा पाटिल भारतीय गणतंत्र में कौन सी राष्ट्रपति बनी थी? बारहवा बारहवा। एक महिला थी, इसीलिए इनका इंपॉर्टेंट है। और अभी का कितना है? चौदह, प्रणब मुखर्जी के बाद। कौन से राष्ट्रपति को दो बार राष्ट्रपति चुने गए हैं? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। लोकसभा व राज्यसभा में राष्ट्रपति कुल कितने सदस्य मनोनीत कर सकते हैं? बारह सदस्य। राज्यसभा में आपको पता है बारह और लोकसभा में दो, एंग्लो इंडिया, तो टोटल चौदह हुआ ना, चौदह। नेक्स्ट, भारत के राष्ट्रपति को कौन सलाह देता है? संघीय मंत्रिपरिषद। नेक्स्ट, संघीय मंत्रिपरिषद से त्यागपत्र देने वाले प्रथम मंत्री कौन थे? श्यामा प्रसाद मुखर्जी। नेक्स्ट, किस विधेयक को राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए नहीं लौटाता है? धन विधेयक को, धन विधेयक को। भारत के राष्ट्रपति की तुलना किस देश के सम्राट से की जा सकती है? ब्रिटेन के सम्राट से। नेक्स्ट, किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का अधिकार किसको है? राष्ट्रपति को। नेक्स्ट, भारत की कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है? कार्यपालिका का राष्ट्रपति होता है, कार्यपालिका का। नेक्स्ट, योजना आयोग और मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री। अब है इसका ऑब्जेक्टिव, जिसमें आपको ऑप्शन मिलेगा चार। ओके, तो ये जेपीएससी में पूछा गया है। नेक्स्ट, अप्रत्याशित व्ययों की पूर्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन भारत की आकस्मिक निधि से धन निकाल सकता है? कौन निकाल सकता है दोस्तों? राष्ट्रपति। नेक्स्ट, श्रीमती प्रतिभा पाटिल का भारतीय गणतंत्र के राष्ट्रपति के रूप में क्रम क्या है? कितना है आपको? तो ये बारह। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस राष्ट्रपति ने लगातार दो बार राष्ट्रपति पद संभाला है? ये एसएससी में पूछा गया है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ना। नेक्स्ट, राष्ट्रपति निम्न में से किस सूची के विषय पर अध्यादेश जारी कर सकता है? जेपीएससी में पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों ये। तो संघ एवं समवर्ती दोनों अभी ऊपर हम लोग पढ़े थे। नेक्स्ट, नामांकन के समय राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार को जमानत के तौर पर कितना रुपए जमा करना पड़ता है? तो लगभग पंद्रह हजार रुपए जमानत। अगर एक बटे छः से आप कम वोट लाएँगे तो ये जमानत राशि आपको वापस नहीं मिलेगा, जब्त हो जाएगा। सबके लिए है ये लगभग में। राष्ट्रपति चुनाव का विवाद कौन निपटाता है? कौन निपटाता है? सर्वोच्च न्यायालय। नेक्स्ट, बीएड में पूछा गया है दोस्तों। नेक्स्ट, राष्ट्रपति को कौन सहायक, सहाय एवं मंत्रणा देता है? एसएससी में पूछा गया है दोस्तों, तो संघीय मंत्रिपरिषद। नेक्स्ट, राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अध्यादेश जारी कर सकता है? यूपीएससी में पूछा गया है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वीवीआई डी अनुच्छेद 133, संविधान का अनुच्छेद अंतर्गत अध्यादेश जारी कर सकता है, अध्यादेश जारी 123 अनुच्छेद के तहत। नेक्स्ट, यदि भारतीय, भारतीय उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र करने का निर्णय लेते हैं तो वे अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करके लिखेंगे? आरआरबी में पूछा गया है दोस्तों, तो किसे? राष्ट्रपति को। नेक्स्ट, विदेशी देशों के सभी राजदूतों का कमिश्नरों के प्रत्यय पत्र किसके द्वारा प्राप्त किए जाते हैं? तो किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा। नेक्स्ट, भारत के निम्नलिखित उपराष्ट्रपतियों में से कौन एक कुछ समय के लिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन के महासचिव भी थे? तो कौन है दोस्तों? ज्ञानी जैल सिंह। आईएएस प्री में पूछा गया है दोस्तों ये। नेक्स्ट, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति संघीय मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य है? यूपी पीसीएस में पूछा गया है दोस्तों। तो ए, अनुच्छेद चौहत्तर। यहाँ देखिए, मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य है। भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? संवैधानिक अध्यक्ष कौन एसएससी में पूछा गया है तो राष्ट्रपति। नेक्स्ट दोस्तों, यूपीपीएससी में पूछा गया, प्री में है, निम्नलिखित में से किसे भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का संवैधानिक अधिकार है? तो किसे है दोस्तों? राष्ट्रपति का अनुसूचित क्षेत्र। नेक्स्ट, भारत के राष्ट्रपति की मर्जी तक निम्नलिखित में से कौन अपने पद पर रह सकता है? तो कौन रह सकता है दोस्तों? राज्यपाल। नेक्स्ट, भारतीय गणतंत्र का वह कौन सा राष्ट्रपति था जो सदा धार्मिक धर्म निरपेक्षता को सर्वधर्म समभाव कहता रहा? सर्वधर्म समभाव का doctor S Radhakrishnan. Most important दोस्तों। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्र, राष्ट्रपति के निर्वाचन का भाग है परंतु उसके महाभियोग अधिकरण का भाग नहीं है? तो सी, राज्यों के विधानसभा, लोकसभा, राज्यसभा और राज्य के विधान परिषद, ये क्या है? परंतु उसके महाभियोग, महाभियोग में ये पार्टिसिपेट नहीं करते राज्यों के विधानसभा चुनने में है लेकिन हटाने में नहीं है। I S में पूछा गया है दोस्तों। नेक्स्ट, भारतीय संविधान का अधिरक्षक कौन है? एसएससी में पूछा गया दोस्तों, भारत का राष्ट्रपति। अब नेक्स्ट, राष्ट्रपति को लोकसभा में किन दो सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार है? I S pre में किसके हो दोस्तों? बी, एंग्लो इंडिया को। आपको पता ही है चौदह दोनों से मिलाकर। अब लास्ट और अंतिम क्वेश्चन है राष्ट्रपति से रिलेटेड दोस्तों, अगर आप ये वीडियो देख लेते हैं तो राष्ट्रपति से आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, जो एक से दो क्वेश्चन मिनिमम आता है हर एग्जामिनेशन में। तो आखिरी क्वेश्चन है जो दोस्तों, भारत के संघ राज्य क्षेत्र का प्रशासन किसके द्वारा संचालित किया जाता है? तो किसके द्वारा संचालित? भारत का राष्ट्रपति द्वारा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दे, मेरा जल्द ही सारा वीडियो आपको अपलोड होता मिलेगा। धन्यवाद दोस्तों।